Welcome to Grow Bag Gardening. Friends, ये है गार्डेनिया Gandhraj. कल इसके ऊपर मैंने एक वीडियो शेयर किया था। आज के वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके इस, इसके इस प्लांट के बारे में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूँगा बहुत ही कम समय में। और बहुत ही फ्रैगनेंट, बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है ये, एक परमानेंट पेरिनियल प्लांट है ये। काफ़ी टाइम से मेरे यहाँ पे लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स मैंने किसी भी प्लांट के ऊपर सबसे पहले तो आपको बता दूं कि वीडियो जब भी शेयर करता हूं, जब मैंने उस प्लांट को काफ़ी टाइम तक ग्रो करा होता है और सब सीज़न में मैं उसकी ग्रोथ और उसकी फ्लावरिंग को पूरी तरह से जब वॉच कर लेता हूं तो तभी मैं उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन शेयर करना प्रेफर करता हूं। Grow Bag Gardening पे कभी भी ऐसा नहीं होता है कि हम किसी प्लांट को आ, आज खरीद के लाएँ या कल हमने ख़रीदा और आज उसके ऊपर वीडियो बना दिया। देखिए फ्रेंड्स, जो भी इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ वो पढ़ के या रीड करके मैं शेयर करना प्रेफर नहीं करता हूँ। मैं खुद उसे प्रैक्टिकली ग्रो करता हूँ, सारे सीजन्स में उसे वॉच करता हूँ, देखता हूँ कि हमारे सेंट्रल इंडियन क्लाइमेट में ये प्लांट कैसा परफॉर्म कर रहा है, फिर मैं उसके ऊपर उसका, उसके ऊपर वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, गार्डेनिया कितना ब्यूटीफुल है ये। इसकी कुछ ट्रिक्स हैं इसको ग्रो करने का, तो मैं आप, आपको बताऊंगा, आप वीडियो को पूरा देखें। फ्रेंड्स देखिए, सबसे ज़रूरी है, जो सबसे की फैक्टर है इसका, well drained moist soil. Moisture इसको बहुत पसंद है। अगर आप इसको गमलों में लगा रहे हैं, आपकी मिट्टी ड्राई हो रही है, तो ये, ये प्लांट आपको परफॉर्मेंस नहीं देगा, इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। मॉइस्चर आपको इसमें रिटेन करके रहना। आप चाहें तो इसमें मल्चिंग कर दें या आप इसके सॉइल में कोकोपीट का यूज़ करें। कोकोपीट अगर आपके पास नहीं है तो नारियल लें, नारियल से जो रेशे निकलते हैं उसका इस्तेमाल करें, उसे कलेक्ट करें और इसको मिट्टी में मिलाएं और बहुत ही मॉइस्ट सॉइल बनाएं। परलाइट का यूज़ करें, सैंड का यूज़ करें, ताकि इसका जो ड्रेनेज है वो बहुत ही एक्सीलेंट हो, पानी इसको रुकना नहीं चाहिए, मिट्टी इसकी बहुत सख्त नहीं होनी चाहिए। तो यही इसके की फैक्टर्स हैं। बात करेंगे अगर फर्टिलाइज़र की, तो फ्रेंड्स ये एक हैवी फीडर है, इसकी ब्लूम्स बहुत बड़े बड़े होते हैं, इसको बहुत एनर्जी चाहिए होती है। रेगुलर बेसिस में आप इसको फर्टिलाइज करें, एनपीके या डीएपी फर्टिलाइज़र आप इसको दे सकते हैं। आप चाहें तो इसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं। मंथली बेसिस में आप इसमें इसको फर्टिलाइज़र इसमें देते रहें। लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर देना चाह रहे हैं तो हर 15-20 डेज़ में आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह दे रहे हैं तो आप केयरफुल रहें, क्योंकि गर्मी का सीज़न है, अगर आप ज़्यादा हो जाएगा आपका केमिकल फर्टिलाइज़र तो आपका प्लांट बर्न हो सकता है। फ्रेंड्स अगर बात करेंगे इसके सन की रिक्वायरमेंट की, तो विंटर में या रेनी सीजन में आप इसको फुल सन में रखें, समर सीजन में आप इसको पार्शियल सन में रखें, आफ्टरनून के, इसके सन से आप इसको प्रोटेक्ट करें। ये प्लांट आपको डेफिनेटली परफॉर्मेंस देगा। और कटिंग प्रूनिंग आप इसकी कर सकते हैं, जब भी रेनी सीजन में या जब भी इसकी ग्रोथ रुकी हो तो आप इसमें कटिंग प्रूनिंग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर इन चीज़ों का आप ध्यान देंगे तो ये प्लांट आपको ज़रूर रिवॉर्ड करेगा, इसमें ज़रूर फ्लावरिंग होगी और बाकी ये काफ़ी इम्यून प्लांट है, बस हैवी फीडर है तो रेगुलर बेसिस में आपको इसको फर्टिलाइज़र देना है और मॉइस्चर और वेल ड्रेन्ड सॉइल आपको इसको देनी है और फुल सन में आप इसको रखना है। देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा डबल चांदनी का प्लांट, देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इसमें। तो ये भी एक हैवी फीडर है। और देखिए चांदनी की एक नई वैरायटी है मेरे पास, रिसेंटली मैंने लाया। अभी मैं इसके ऊपर वीडियो शेयर नहीं करूंगा, मैं इसको पूरा सीज़न वॉच करूंगा, देखूंगा इसकी कैसी परफॉर्मेंस है सेंट्रल इंडियन क्लाइमेट में, फिर मैं आपके साथ में इस डबल चांदनी, इस चांदनी की इस नई वैरायटी पे भी आप लोग के साथ में वीडियो शेयर करूँगा। तो फ्रेंड्स, अब गर्मी का सीज़न शुरू हो गया है, तो मेरे बहुत सारे पेरिनियल प्लांट्स बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करने लगे हैं, क्योंकि मेरे पास ज़्यादातर जो मेरे प्लांट्स हैं फ्रैगनेंट फ्लावर प्लांट्स हैं मेरे पास, जो आमतौर पे फ्रैगनेंट फ्लावर प्लांट्स होते हैं वो गर्मियों के सीज़न में ही फ्लावरिंग करते हैं। और मैं आपके साथ अभी इंफॉर्मेशन शेयर करता रहूँगा। देखिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ अपनी अपराजिता की वाइन, ये लास्ट ईयर मैंने लगाया था इसको, और ये डबल अपराजिता है। और अब तो मैंने इसके सीड्स कलेक्ट करके इसके कुछ और भी प्लांट्स तैयार कर लिए हैं, बड़े ही छोटे-छोटे प्लांट्स हैं अभी इनके। जल्दी मैं उनको भी रिपोर्ट करूँगा और आपको दिखाऊँगा कि अपराजिता को कैसे आप सीड से ग्रो करें, कैसे उसकी केयर करें। पहले भी मैंने इसके ऊपर वीडियो शेयर कर चुका है। देखिए फ्रेंड्स, ये है मॉर्निंग ग्लोरी, और बहुत सारे मेरे पेरिनियल प्लांट्स हैं। जूही का प्लांट भी मेरी अब फ्लावरिंग स्टार्ट करने वाला है, और भी मेरे दूसरे पेरिनियल प्लांट्स हैं जो फ्लावरिंग स्टार्ट करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ठीक है, अभी मेरे यहाँ चूँकि कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है तो मैं ज़्यादा वीडियो शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, मगर जल्दी ही फ्रेंड्स मैं आप लोग के साथ में काफ़ी सारे नए वीडियो शेयर करूँगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ और बने रहें मेरे साथ में। मिलते हैं।